Hello friends, welcome to Study with King Production YouTube channel. दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके आने वाली किसी भी एग्ज़ाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसी एक वीडियो में हम लोग जो है The Reminder science के भौतिक विज्ञान चैप्टर को पढ़ेंगे। और ये चैप्टर है electricity यानी कि विद्युत, और ये जो है चैप्टर फाइव है। इससे पहले हम लोगों ने चैप्टर फोर तक के वीडियो आपको प्रोवाइड करा दिया था। तो अगर आप लोगों ने चैप्टर फोर तक के वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो पहले चार वीडियो देख लीजिए, उसके बाद ये वीडियो देखिए ताकि आपको ज़्यादा समझ में आए। तो Chapterwise जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको अच्छे से समझ आना चाहिए। उसके बाद जो है इस चैप्टर में जो है जितने भी प्रश्न है वो प्रीवियस ईयर प्रश्न है, ठीक है। प्रीवियस ईयर में जितने प्रश्न पूछे गए हैं उसी को मद्देनज़र रख के ये प्रश्न बनाया जाता है। तो इसमें जो प्रश्न है वो प्रीवियस ईयर प्रश्न ही को ही सेट किया गया है। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपने पहली बार इस चैनल पर विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो गाइस चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस चैप्टर में हम लोग विद्युत पढ़ेंगे, यानी कि electricity से जो प्रश्न बन सकते हैं उसे पढ़ेंगे। तो electricity जो चैप्टर है आज वो पढ़ने वाले हैं। तो पहला प्रश्न है electricity का, जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है, यानी कि कांच की छड़ को जो है रेशम से रगड़ते हैं तो छड़ जो है क्या होगा, तो छड़ में क्या बनेगा? तो जब कांच की छड़ में जो है रेशम से रगड़ा जाता है तो छड़ क्या होगा, ऋण आवेशित हो जाती है कि धनावेशित हो जाती है, या उदासीन रहती है, या, या पहले ऋण आवेशित होती है फिर धनावेशित होती है। तो ये चारों ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। आपको बताना है कि कांच की छड़ में जब रेशम रगड़ा जाता है तो क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, जब कांच की छड़ में जो है रेशम रगड़ते हैं तो छड़ जो है तो छड़ जो है धनावेशित हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, किसी आवेशित चालक का संपूर्ण आवेश उसके रहता है, यानी कि उस पर कहाँ पर रहता है, आंतरिक पृष्ठ पर रहता है या बाहरी पृष्ठ पर रहता है, या कुछ आंतरिक पृष्ठ पर व कुछ बाहरी पृष्ठ पर रहता है, या इनमें से कोई नहीं। तो किसी आवेशित चालक का संपूर्ण आवेश जो है उसके जो है बाहरी पृष्ठ पर रहता है। कहाँ रहता है? किसी आवेशित चालक का जो संपूर्ण आवेश जो है उसके बाहर पृष्ठ पर रहता है, यानी उसके ऊपरी सतह पर रहता है। नेक्स्ट है देखिए, दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित नियम क्या कहलाते हैं? तो दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल के संबंधित जो नियम है यह क्या कहलाएगा? तो यह कहलाता है कूलाम का नियम। तो दो विद्युत आवेश के बीच लगने वाला जो बल है उसको क्या कहते हैं? कूलाम का नियम कहते हैं।
नेक्स्ट है, यदि दो विद्युत आवेशों के मध्य जो है दूरी को आधा कर दिया जाए तो उसके मध्य विद्युत बल का, यानी कि उसके मध्य जो है विद्युत बल का मान है वो कितना हो जाएगा? तो दो विद्युत आवेशों के मध्य जो है उसकी दूरी को आधा कर दिया जाए तो उसके मध्य जो है विद्युत बल का मान जो है वो कितना रह जाएगा? तो उसका विद्युत का मान जो है उसके मध्य का वो चार गुना हो जाएगा, यानी कि चौगुना हो जाएगा। नेक्स्ट है, समान आवेशों में होता है क्या होता है? तो समान आवेशों में जो है क्या होता है? आकर्षण होता है या आसंजन होता है या विकर्षण होता है या संसर्जन होता है। तो समान आवेशों में जो है ये विकर्षण होता है। क्या होता है? समान आवेश अगर रहेगा यानी कि प्लस प्लस रहेगा तो इसमें क्या होगा? विकर्षण होगा, ये एक दूसरे के विपरीत भागेगा, ये इस तरह भागेगा, ये इस तरह भागेगा, ठीक है। अगर जो प्लस माइनस रहेगा तो क्या होगा? ये इस तरफ जाएगा और ये इस तरफ आएगा, यानी कि आकर्षित होगा। और माइनस माइनस रहेगा तो क्या होगा? ये भी इस तरफ भागेगा और ये भी इस तरफ भागेगा। विद्युत नेक्स्ट है, वस्तुओं का आवेशन किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? तो वस्तुओं का आवेशन जो है किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? तो वस्तुओं का आवेशन जो है उसके इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है, यानी कि वस्तु में जो आवेश होता है वो कैसे ट्रांसफ़र होता है? तो इलेक्ट्रॉन जो है, एक इलेक्ट्रॉन जो है वस्तु के वस्तु से एक वस्तु से दूसरे वस्तु में जब जाएगा तब क्या होगा? वो इलेक्ट्रॉन जब घूमेगा इधर से उधर तो क्या होगा? वो आवेश जो है वो, यानी कि अगर पॉजिटिव है तो वो पॉजिटिव को लेकर के जाएगा, यानी कि आवेश जो है, आवेशन जो है मतलब उसका जो पॉजिटिव है या निगेटिव है वो स्थानांतरण जो होता है उसके इलेक्ट्रॉन के गमन करने से होता है। नेक्स्ट है, किसी विद्युत परिपथ में इकाई धन आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य द्वारा मापा जाता है तो उस बिंदुओं के बीच के बीच क्या होगा? तो उन बिंदुओं के बीच क्या होगा? प्रतिरोधक होगा या विभवांतर को होगा या धारा को होगा या विद्युत धारा की प्रबलता को होगा। तो किसी विद्युत परिपथ में इकाई धन आवेश को एक बिंदु से, इकाई धन आवेश को जो है एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने के लिए किया गया कार्य जो है इसको कैसे मापेंगे? तो ये जो है मान लीजिए ए है और ये बी है, इसके द्वारा जो है एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले गया गया है एक इकाई कार्य, यानी कि एक धन आवेश ले गया गया है। तो इनके बीच जो बिंदुओं के बीच जो है कार्य है, जो वर्क है, वो कैसे मापेंगे? तो इस वर्क को जो है हम लोग विभवांतर से मापेंगे, यानी कि विभवांतर के द्वारा हम लोग इसे माप सकते हैं कि कितना कार्य किया गया है। नेक्स्ट है, धातुएँ विद्युत की सुचालक होती है क्यों? तो धातुएँ जो है विद्युत की सुचालक होती है क्यों? क्योंकि उनमें जो है मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो धातु जो है विद्युत का सुचालक होता है क्यों? क्योंकि उसमें जो है मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसीलिए वो जो होता है धातु विद्युत के सुचालक होते हैं।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा पदार्थ विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चांदी। तो चांदी जो है ऐसा पदार्थ है जो विद्युत का सबसे अच्छा चालक है, लेकिन इसका प्राइस जो है सबसे महंगा होता है, इसीलिए हम लोग जो है तांबा को यूज़ करते हैं। देखिए चांदी का जो प्राइस है ये ज़्यादा होता है, इसीलिए जो है हम लोग तांबा का यूज़ करते हैं, कॉपर का यूज़ करते हैं, कॉपर का वायर हम लोग यूज़ करते हैं। और ये भी जो है विद्युत का अच्छा चालक होता है, लेकिन सबसे अच्छा चालक बोलेंगे तो चांदी होगा। अगर ऑप्शन में चांदी भी दिया रहे तो सबसे पहले चांदी टिक करेंगे, ना कि तांबा को। नेक्स्ट है, ऐसे पदार्थ जिनमें सामान्य अवस्था में मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, लेकिन विशेष परिस्थितियों में जैसे उच्च ताप या अशुद्धियाँ मिलाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉन प्राप्त किए जा सकते हैं, क्या कहलाते हैं? तो ऐसे पदार्थ जिनमें सामान्य अवस्था में मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, लेकिन विशेष परिस्थितियों में जैसे उच्च ताप या अशुद्धि मिलाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉन प्राप्त किए जा सकते हैं, यह जो है क्या कहलाते हैं? तो यह जो है अर्धचालक पदार्थ कहलाते हैं। ऐसे पदार्थ क्या कहलाते हैं? ऐसे पदार्थ जो है अर्धचालक पदार्थ कहलाते हैं। नेक्स्ट है, ताप के बढ़ने पर चालक पदार्थों का विद्युत प्रतिरोधक एवं विद्युत चालकता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो ताप के बढ़ाने पर चालक पदार्थों का विद्युत प्रतिरोध एवं विद्युत चालकता पर जो है क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इस पर जो है देखिए, ताप को अगर बढ़ाएंगे तो चालक पदार्थों का विद्युत प्रतिरोध जो है यह बढ़ता है और विद्युत चालकता जो है घटती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विद्युत प्रतिरोध बढ़ेगा जबकि विद्युत चालकता जो है घटेगी। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए एम्पेयर किसका मात्रक है? तो एम्पेयर जो है यह मात्रक है किसका? तो एम्पेयर मात्रक होता है विद्युत धारा का। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और एम्पेयर को दर्शाते हैं ए से। नेक्स्ट है, प्रत्यावर्ती धारा को दृश्य धारा में परिवर्तित किया जाता है किस प्रकार से? देखिए प्रत्यावर्ती धारा मतलब क्या होता है? प्रत्यावर्ती धारा मतलब होता है कि एसी यानी कि अल्टरनेटिव करंट, और दृश्य धारा मतलब क्या होता है? डीसी यानी कि डायरेक्ट करंट। तो एसी को डीसी में परिवर्तित कर सकते हैं किस प्रकार से? तो एसी को एसी करंट को डीसी में परिवर्तित कर सकते हैं रेक्टिफायर के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग होता है कहाँ पर? तो विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग का क्या होता है? खर्च को कम करने के लिए, क्योंकि उपकरण जो है थ्री फेज में काम करते हैं, इसीलिए जो है विद्युत उपकरण में अर्थ का प्रयोग किया जाता है, या सुरक्षा के लिए या फ्यूज़ के रूप में। तो देखिए विद्युत उपकरण में जो अर्थ हम लोग लगाते हैं, अर्थ लगाते हैं जो घर के साइड में, तो ये जो अर्थ लगाया जाता है ज़मीन में, ये लगाया जाता है सुरक्षा के लिए कि जब ज़्यादा बिजली हो जाए तो वो बिजली जो है भूमि के अंदर चला जाए, ठीक है, तो सुरक्षा के लिए लगाया जाता है अर्थ को।
नेक्स्ट है, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है कितना? तो एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध जो है वो कितना होता है? वो होता है अनंत। तो एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध जो है कितना होता है? रेजिस्टेंस जो है वो कितना होगा एक आदर्श वोल्ट का, वोल्ट मीटर का? तो ये होगा अनंत होगा, यानी कि इन्फिनिटी होगा। नेक्स्ट है, किसी परिपथ में एक बिंदु पर मिलने वाली धाराओं का बीजीय योग क्या होगा? तो किसी परिपथ में एक बिंदु पर मिलने वाली धाराओं का बीजीय योग जो है वो क्या होगा? वो शून्य होगा। तो कोई भी परिपथ है उसमें एक बिंदु पर मिलने वाली धारा, यानी कि कोई भी परिपथ है, मान लीजिए ये परिपथ है और इसमें जो है एक बिंदु पर धारा मिल रही है और इसका जो बीच का जो योग होगा वो कैसे होगा? तो इसका बीजीय योग जो होगा क्या होगा? शून्य होगा। यहाँ पर मिलने का पर जो बीजीय योग होगा वो कितना होगा? शून्य होगा। नेक्स्ट है प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस का मात्रक क्या होता है? तो प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस का मात्रक जो है वो क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रतिरोध का जो मात्रक होता है वो क्या होता है? ओम होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ओम को कैसे लिखते हैं? इस तरह से लिखते हैं, ठीक है। तो ओम का ये सिंबल है और प्रतिरोध का मात्रक भी है ये। नेक्स्ट है, घरों में लगे पंखे, बल आदि लगे होते हैं कैसे? श्रेणी क्रम में लगे होते हैं या मिश्रित क्रम में लगे रहते हैं या समानांतर क्रम में लगे रहते हैं या इनमें से कोई नहीं? तो घरों में लगे पंखे, बल आदि जो होते हैं ये समानांतर क्रम में लगे रहते हैं, यानी कि पैरेलल लगे रहते हैं, सीरीज में नहीं लगते हैं। सीरीज मतलब हो गया श्रेणी क्रम और समानांतर हो गया पैरेलल, ठीक है, समानांतर क्रम में लगे रहते हैं। नेक्स्ट है, किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, यह नियम जो है कौन सा नियम है? तो यहाँ से लेकर यहाँ तक देखिए एक डबल डॉटेड जो है एक कथन है कि किसी चालक में, किसी चालक के सिरों के बीच जो विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, यह जो है कौन सा नियम है? तो यह जो है ओम का नियम है। अभी हम लोग रेसिस्टेंस पढ़ रहे हैं इसीलिए जो है ये ओम का नियम हो जाएगा। किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर में बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। ये क्या होता है कि किसी चालक का सिरा है दोनों बीच का, और ये चालक है और ये मान लीजिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक धारा बह रहा है, करंट बह रहा है आई, तो इसके बीच का विभवांतर जो है बहने वाली विद्युत धारा का यानी कि आई का जो है ये क्या होगा, समानुपाती होता है। तो इसी को कहते हैं ओम का नियम। नेक्स्ट है, यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध जो है कितना हो जाएगा? आधा रह जाएगा या दुगना हो जाएगा या एक चौथाई रह जाएगा या एक बाई सोलह गुना हो जाएगा। तो यदि किसी तार की त्रिज्या जो है आधी कर दें तो उसका प्रतिरोध जो है वो कितना हो जाएगा? उसका प्रतिरोध जो है एक बाई सोलह गुना हो जाएगा।
नेक्स्ट है देखिए, विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? तो विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक जो है यह क्या होगा? ओम मीटर होता है। तो विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होगा? ओम मीटर होगा। नेक्स्ट है, एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघटय होता है कैसे? तो एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघटय होता है अमोनियम क्लोराइड के द्वारा या मैग्नीशियम डाइऑक्साइड के द्वारा या ए और बी दोनों के द्वारा होता है या जिंक के द्वारा होता है। तो देखिए, एक सामान्य शुष्क सेल में जो है विद्युत का अपघटय जो है कैसे होता है? तो एक सामान्य शुष्क सेल यानी कि जैसे एक सामान्य शुष्क सेल को जो है उदाहरण हम ले सकते हैं एक बैटरी के द्वारा। एक बैटरी में जो है, ये बैटरी जो है एक सामान्य शुष्क सेल है और उसमें जो है विद्युत का बटन कैसे होता है? अमोनियम क्लोराइड और मैग्नीशियम ऑक्साइड दोनों को मिलाने पर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए और बी दोनों में होता है, यानी कि अमोनियम क्लोराइड में भी होता है शुष्क सेल में विद्युत का अपघटय और मैग्नीशियम ऑक्साइड डाइऑक्साइड में भी होता है। नेक्स्ट है, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघटय होता है कैसे? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के द्वारा, सल्फ्यूरिक अम्ल के द्वारा या नाइट्रिक अम्ल के द्वारा या आसुत जल के द्वारा। तो एक कार के बैटरी में जो है प्रयुक्त विद्युत अपघटय जो होता है ये कैसे होता है? तो ये होता है सल्फ्यूरिक अम्ल के द्वारा, यानी कि H two S O four के द्वारा होता है। नेक्स्ट है, शुष्क सेल है, तो शुष्क सेल जो है ये क्या है? प्राथमिक सेल होता है या द्वितीय सेल होता है या तृतीय सेल होता है या चतुर्थ सेल होता है। तो शुष्क सेल जो है यह एक प्राथमिक सेल होता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट होगा। नेक्स्ट है, लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो लोहे के ऊपर जो है जिंक की परत चढ़ाते हैं क्योंकि उसमें जो है जंग ना लगे, और इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? गैल्वनाइजेशन कहते हैं या इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहते हैं या आयरन कहते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो लोहे के ऊपर जो है जिंक का परत चढ़ाते हैं क्योंकि वो जो है जंग से बच सके, तो इसको जो है क्या कहते हैं? गैल्वनाइजेशन प्रक्रिया कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, विद्युत अपघटय की क्रिया में किसी इलेक्ट्रोड पर मुक्त हुए पदार्थ की मात्रा संपूर्ण प्रवाहित आवेश के अनुक्रमानुपाती होता है, यह नियम जो है कौन सा नियम है? तो विद्युत अपघटय की क्रिया में किसी इलेक्ट्रोड पर मुक्त हुए पदार्थ की मात्रा जो है संपूर्ण प्रवाहित आवेश के अनुक्रमानुपाती होता है, यह नियम जो है कौन सा नियम है? यह नियम जो है फैराडे का विद्युत अपघटय संबंधी प्रथम नियम है। ऑप्शन नंबर जो ए है ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, फैराडे का नियम संबंधित है किससे? विद्युत अपघटन से, गैसों के दाब से या विद्युत विच्छेदन से या विद्युत प्रसार से। तो फैराडे का नियम जो है संबंधित है देखिए विद्युत अपघटन से। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट है देखिए, एक फ्यूज तार का उपयोग कहाँ के लिए होता है? तो एक फ्यूज तार का उपयोग जो है किस लिए किया जाता है? हानि पहुंचाए बिना उच्च विद्युत धारा को प्रभावित करना या अत्यधिक धारा प्रवाहित के समय विद्युत परिपथ को तोड़ना या किसी व्यक्ति को विद्युत झटकों से बचाने के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो एक फ्यूज तार का उपयोग जो है इसलिए किया जाता है कि अत्यधिक धारा जो प्रवाहित हो रही है, यानी कि विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, उस समय विद्युत परिपथ को तोड़ा जा सके। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि अधिक इलेक्ट्रिक धारा अगर आ जाए तो वो झटके से टूट जाए विद्युत परिपथ, इसीलिए जो है फ्यूज का तार का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है देखिए, फ्यूज तार की विशेषता क्या होती है? तो फ्यूज तार की विशेषता क्या होती है? तो फ्यूज तार का जो विशेषता होती है वो क्या होता है? उच्च प्रतिरोध होता है उसका, यानी कि उच्च जो है रेजिस्टेंस रहता है, रेजिस्टेंस जो है हाई रहेगा और गलनांक जो है निम्न रहेगा, यानी कि जो प्रतिरोध है वो क्या रहेगा, उच्च रहेगा और निम्न गलनांक होगा। तो कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर सी में। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, उच्च प्रतिरोध होगा और निम्न गलनांक होगा उसका, यही फ्यूज तार की विशेषता होती है। नेक्स्ट है, फ्यूज का सिद्धांत क्या है? तो फ्यूज का सिद्धांत क्या होता है? तो विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव का सिद्धांत पर काम करता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्यूज का सिद्धांत जो है क्या है? विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव है। विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव को ही फ्यूज का सिद्धांत कहते हैं। नेक्स्ट है देखिए, आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाले तार जो है किस पदार्थ की बनी होती है? तो आमतौर पर जो सुरक्षा के लिए जो हम लोग फ्यूज को लगाते हैं तो उसमें प्रयोग होने वाला तार जो है किस पदार्थ से बनी होती है? वो क्या टीन से बना होता है या शीशा से बना होता है या निकल से बना होता है या देखिए टीन शीशा का एक मिश्र धातु होता है। तो आमतौर पर जो हम लोग सुरक्षा फ्यूज़ लगाते हैं सुरक्षा के लिए, तो यह जो है इसमें उपयोग किया जाने वाला जो तार होता है, इस यह जो है टीन और शीशे का एक मिश्र धातु होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी में है। तो टीन और शीशे का मिश्र धातु से बना होता है यह तार, जिसको हम लोग फ्यूज की सुरक्षा के लिए लगाते हैं। टीन और शीशा के मिश्रण से बना हुआ तार होता है, उसी को जो है हम लोग फ्यूज में लगाते हैं। नेक्स्ट है देखिए, बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व से बना होता है? तो बिजली के बल्ब का फिलामेंट जो है सबको पता होगा कि आप लोग सभी को पता होगा टंगस्टन से बना होता है। बिजली का फिलामेंट जो है किससे बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट है, बल्ब को तोड़ने पर तेज आवाज़ आती है, यानी कि तेज आवाज़ होती है क्यों? तो बल्ब को तोड़ने पर जो है तेज आवाज़ आती है क्यों? क्योंकि बल्ब के अंदर जो है निर्वात में वायु जो है तेज़ी से प्रवेश करती है, इसीलिए। यानी कि बल्ब जो होता है, देखिए ये जो बल्ब होता है जो लटका होता है घर में, तो ये बल्ब के अंदर जो है ये वैक्यूम रहता है। क्या रहता है? वैक्यूम रहता है। और जब इसको तोड़ते हैं तो ये क्या होता है, इसमें वायु जो है तेज़ी से घुस जाता है और इसीलिए जो है ये आवाज़ करता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है देखिए, ट्यूबलाइट के व्यय ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में परिवर्तित होता है? तो ट्यूबलाइट में जो ऊर्जा एक्सपेंस होता है यानी कि व्यय होता है, इसका कितना भाग जो है प्रकाश में परिवर्तित हो जाता है? तो ट्यूबलाइट का जो एक्सपेंस ऊर्जा होता है तो इसका जो है देखिए 60 से 70 परसेंट भाग जो है प्रकाश में परिवर्तित होता है, यानी कि 60 से 70 परसेंट जो भाग है ये ऊर्जा जो जिसमें लग रहा है ट्यूबलाइट में, वो भाग जो है प्रकाश से परिवर्तित होता है, यानी कि चमकता है। नेक्स्ट है, विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर आधारित घरेलू उपकरण कौन सा है? विद्युत हीटर है या विद्युत बल्ब है या ट्यूबलाइट है या उपयुक्त सभी। तो, तो विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर आधारित जो है घरेलू उपकरण जो है वो कौन सा होगा? वो जो है विद्युत हीटर भी होगा, विद्युत बल्ब भी होगा और विद्युत लाइट भी होगा, यानी कि उपयुक्त में से सभी। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, किलोवाट घंटा मात्रक है किसका? तो किलोवाट घंटा जो मात्रक है यह मात्रक है ऊर्जा का, ऊर्जा का मात्रक होता है किलोवाट घंटा। नेक्स्ट है देखिए, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? तो तड़ित चालक का आविष्कार जो है बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, तड़ित चालक बनाए जाते हैं कैसे? कि लोहे से बनाए जाते हैं या एल्युमिनियम से बनाए जाते हैं या तांबे के बनाए जाते हैं या इस्पात के बनाए जाते हैं? तो तड़ित चालक जो है यह बनाया जाता है तांबे से। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, विद्युत बल्ब का तंतु धारा प्रवाहित करने से चमकने लगता है, परंतु तंतु में धारा ले जाने वाले तार नहीं चमकते, इसका कारण क्या है? देखिए, विद्युत बल्ब का जो तंतु होता है यानी कि जो फिलामेंट होता है उसमें धारा प्रवाहित होता है तो वो चमकने लगता है और प्रकाश देता है, परंतु तंतु में जो ले जाने वाला तार है यानी कि जो तार से हम लोग ले आकर के वो बल्ब टांगते हैं जहाँ पर, तो ये तार में ये धारा क्यों नहीं चमकती है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण साफ है कि तंतु का प्रतिरोध जो है तारों की अपेक्षा जो है अधिक होती है, इसीलिए ये चमकने लगता है बल्ब के अंदर, और तार में जो है प्रतिरोध जो है इसका कम होता है तारों का, इसीलिए वो जो है नहीं चमकता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, शुष्क सेल यानी कि बैटरी में निम्नलिखित में से किसका विद्युत अपघटयों के रूप में प्रयोग होता है? तो शुष्क सेल यानी कि बैटरी में निम्नलिखित में से किसका विद्युत अपघटयों में यानी कि विद्युत अपघटयों के रूप में प्रयुक्त होता है? तो अमोनियम क्लोराइड और मैग्नीशियम डाइऑक्साइड। पहले भी मैंने पढ़ा था कि पहले भी हम लोगों ने पढ़ा था कि अमोनियम क्लोराइड और मैग्नीशियम डाइऑक्साइड के प्रयोग से ही जो है शुष्क सेल जो है विद्युत अपघटय करता है, यानी कि विद्युत बनाता है।
यानी कि शुष्क सेल में जो है विद्युत का अपघटन कैसे होता है, ये अमोनियम क्लोराइड और मैग्नीशियम डाइऑक्साइड के प्रयोग कैसे होता है ये। नेक्स्ट है देखिए, सामान्यतः प्रयोग में लाई जाने वाली प्रतिदीप्ति ट्यूबलाइट पर निम्नलिखित में से कौन सा अंकित होता है? तो सामान्यतः प्रयोग में लाए जाने वाली प्रतिदीप्ति ट्यूबलाइट पर जो है निम्नलिखित में से कौन सा अंकित होता है? तो ट्यूबलाइट में क्या 220 केल्विन जो है अंकित रहता है कि 273 केल्विन अंकित रहता है या पैंसठ सौ केल्विन अंकित रहता है या 9000 केल्विन अंकित रहता है? तो देखिए, सामान्यतः जो हम लोग प्रयोग में लाते हैं प्रतिदीप्ति ट्यूबलाइट, इसमें जो है पैंसठ सौ केल्विन जो है अंकित रहता है उसके ट्यूबलाइट के खाम में या ये ट्यूबलाइट के ऊपर, ठीक है। तो कितना रहता है? पैंसठ सौ केल्विन उसका मान जो है लिखा रहता है। नेक्स्ट है मानव शरीर यानी कि शुष्क के विद्युत प्रतिरोध के परिणाम की कोटि क्या है? तो मानव शरीर जो है ये एक शुष्क है और इसके विद्युत प्रतिरोध की परिणाम की कोटि क्या होती है? तो इसका परिणाम का कोटि जो है दस से पावर सिक्स ओम होती है। नेक्स्ट है विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? तो विद्युत उत्पन्न करने के लिए जो है हम लोग कौन सा धातु का उपयोग करते हैं? यूरेनियम का उपयोग करते हैं कि लोहा का उपयोग करते हैं या तांबा का करते हैं या एल्युमिनियम का करते हैं? तो विद्युत विद्युत को उत्पन्न करने के लिए जो है हम लोग यूरेनियम धातु का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? यूरेनियम धातु का। नेक्स्ट है माइक, यानी कि माइका जो है क्या है? तो माइका जो है यह एक क्या है? उष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक होता है माइका, इसी को जो है माइका कहते हैं। माइका क्या होता है? उष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक जो होगा उसी को कहेंगे माइका। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है देखिए, जलते हुए बल्ब विद्युत बल्ब के तंतु का ताप समानता होता है कितना? तो जलते हुए विद्युत बल्ब के तंतु का जो है, यानी कि जलते हुए विद्युत बल्ब का जो तंतु होता है, इस तरह से जो तंतु लगा रहता है विद्युत बल्ब में, ये जो विद्युत बल्ब है और इसके अंदर जो ये तंतु लगा रहता है फिलामेंट जो टंगस्टन का बना होता है, ये तंतु का सामान्यतः जो ताप होता है वो कितना होता है, टेम्परेचर जो है कितना होता है अगर ये जल रहा है तो। तो ये जो जब ये जब जलेगा तो इसका टेम्परेचर जो है कितना होगा, तीन हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के पैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है इसका तापमान, ये टंगस्टन का। नेक्स्ट है देखिए, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या हो सकता है? लघु नाभिकीय रिएक्टर होगा या डायनामो होगा या थर्मोपाइल होगा या सौर बैटरी होगा। तो एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत जो है यह क्या होगा? सौर बैटरी होगा। नेक्स्ट है देखिए, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति क्या है? यानी कि हम लोग विद्युत ऊर्जा से अगर यांत्रिक ऊर्जा में उसे बदलेंगे, ट्रांसफ़र करेंगे, तो इसकी उक्ति क्या है? डायनेमो है या ट्रांसफार्मर है या विद्युत मोटर है या कंडक्टर है?
तो देखिए विद्युत ऊर्जा यानी कि विद्युत हम लगाएँगे, यानी कि सबसे पहले हम क्या दे रहे हैं, इलेक्ट्रिक दे रहे हैं, और वो क्या बन जा रहा है, यांत्रिक बन जा रहा है, ठीक है। तो ये कौन सा यंत्र है जो काम करता है इस तरह से, जिसको हम इलेक्ट्रिक दे और वो यांत्रिक में काम करने लगे। तो यह जो है देखिए विद्युत मोटर होता है। तो विद्युत मोटर जो है क्या करता है, या हम उसको इलेक्ट्रिक देते हैं, वो क्या करता है, घूमने लगता है, और उसके घूमने के कारण जो है वो क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा में बदल जाता है और वो जो है पानी को टान करके ऊपर फेंक देता है। तो यांत्रिक ऊर्जा हो रहा है ना, वहाँ पे तो बिजली का कोई काम नहीं है, वो सिर्फ सिर्फ मोटर पे लग रहा है और मोटर जो है क्या कर रहा है, यांत्रिक ऊर्जा में बदल जा रहा है, और मोटर जो है क्या कर रहा है, पानी फेंक दे रहा है ऊपर। तो इसका सही उदाहरण क्या होगा, विद्युत मोटर। नेक्स्ट है देखिए रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित जो है निम्नवत होता है कैसे, इलेक्ट्रोलाइसिस के द्वारा या प्रकाश संश्लेषण के द्वारा या शोषण के द्वारा या, या उत्स्वेदन के द्वारा। तो रासायनिक ऊर्जा का जो है विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण जो है कैसे होता है, इसका निम्नवतर होता है कैसे, तो इसका जो निम्नतर होता है यह रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में यह होता है इलेक्ट्रोलाइसिस के द्वारा। नेक्स्ट है देखिए एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप निम्न की बनी होती है। तो एकीकृत परिपथ में विद्युत अर्धचालक की जो चिप होती है वो कैसा बना होता है, यानी किसका बना होता है, कैल्शियम का बना होता है या कार्बन का बना होता है या सिलिकॉन का बना होता है या जिरकॉन का बना होता है। तो एकीकृत परिपथ में जो है जो प्रयुक्त होता है अर्धचालक चिप, तो यह जो है बना होता है सिलिकॉन का। किसका बना होता है, सिलिकॉन का बना जाता है। नेक्स्ट है ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं, तो ट्रांसफार्मर में प्रयुक्त होता है क्या, एसी को डीसी में बदलने के लिए या डीसी को एसी में बदलने के लिए या डीसी वोल्टेज को अपचयन के लिए या एसी वोल्टेज का अपचयन या उपचयन करने के लिए। तो देखिए ट्रांसफार्मर का प्रयोग जो है एसी और डीसी तो नहीं होगा, तो एसी डीसी जितना है सब काट दीजिए, ठीक है। तो डीसी नहीं होगा, डीसी नहीं होगा और एसी टू डीसी नहीं होगा, ठीक है। तो ये तीनों कट गया, तो कौन सा बच गया, एसी वोल्टेज का अपचयन और उपचयन करने के लिए, यानी कि हाई वोल्टेज जब रहेगा एसी का, मतलब देखिए ट्रांसफार्मर क्या करता है, ये मान लीजिए ट्रांसफार्मर लगा हुआ है रोड पर, तो वो क्या करेगा, जब हाई वोल्टेज होगा तो उसको मतलब हाई वोल्टेज को मतलब हाई वोल्टेज को जो है निम्न वोल्टेज में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर एसी डीसी का काम नहीं है, ये एक ही करंट कर रहा है, यानी कि अल्टरनेटिव करंट को ही जो है क्या करेगा, वो अपचयन करेगा और उपचयन करेगा, ठीक है। यानी कि हाई वोल्टेज एक जगह से लाए और वहाँ से जो है पूरे गांव में या पूरे जो ब्लॉक है वहाँ पर आपका करंट जा रहा है, यहाँ से ट्रांसफ़र हो रहा है, यहाँ से पाँच छः कॉलोनी में मान लीजिए जा रहा है। तो ये क्या कर रहा है, हाई वोल्टेज अगर यहाँ पर दे रहे हैं, मान लीजिए ग्यारह हज़ार वाट दे रहे हैं और यहाँ से जो है 220 वाट करके हर पोल में जा रहा है, तो ये क्या कर रहा है, यहाँ से क्या कर रहा है, उपचयन कर रहा है ज़्यादा वोल्टेज को और अपचयन कर रहा है कम वोल्टेज में। यही काम करता है ट्रांसफार्मर। <clears throat> नेक्स्ट है देखिए, प्रतिदीप्ति नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली वस्तु कौन सी है? तो प्रतिदीप्ति नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली जो वस्तु होती है वो क्या होती है? सोडियम ऑक्साइड या आर्गन रहेगी, या सोडियम वाष्प तथा नियॉन रहेगी, या पारा वाष्प तथा आर्गन रहेगी, या मर्क्यूरिक ऑक्साइड तथा नियॉन होगी। तो देखिए, प्रतिदीप्ति नली जो होता है उसमें सर्वाधिक सामान्यतः जो है प्रयोग में लाए जाने वाली वस्तु है वो कौन सी होती है? तो पारा वाष्प तथा आर्गन रहता है उसमें। यानी कि जो हम लोग देखिए ट्यूबलाइट यूज़ करते हैं तो ट्यूबलाइट जो होता है यही एक प्रतिदीप्ति नली है, और इसमें जो है क्या रहता है, पारा का वाष्प भरा रहता है और आर्गन गैस भरा रहता है। तभी जो है यह वस्तु जो है पारा का गैस भरा रहता है और आर्गन भरा रहता है, इसी के कारण जो है ये क्या करता है, चमकता है। और इसके अंदर कुछ नहीं रहता है, यानी कि ट्यूबलाइट के अंदर जो है कुछ नहीं रहता है, वो क्या रहता है, पारा का वाष्प भरा रहता है और आर्गन गैस भरा रहता है इसमें। तो इसी को बोलते हैं प्रतिदीप्ति नली ट्यूबलाइट को, और इसमें जो है पारा का वाष्प और आर्गन भरा रहता है। नेक्स्ट है देखिए, तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबे पिन को जोड़ना चाहिए कैसे? तो तीन पिन बिजली के प्लग में जो है बिजली का पिन जो है कैसे जोड़ेंगे? आधार सिरे से जोड़ेंगे या सजीव सिरे से जोड़ेंगे या उदासीन सिरे से जोड़ेंगे या किसी भी सिरे से जोड़ सकते हैं। तो तीन पिन जो बिजली होता है, बिजली का प्लग, इसमें जो है लंबी पिन को जो है कहाँ जोड़ना चाहिए? तो लंबी पिन को जो है हम लोग को कहाँ जोड़ना चाहिए? आधार से जोड़ना चाहिए। लंबी पिन को जो है कहाँ जोड़ेंगे? आधार से, यानी कि ये जो लंबा होता है सबसे बड़ा वाला मोटा वाला, इसको कहाँ जोड़ेंगे? आधार से, यानी कि ये जो है बेस होना चाहिए, यानी कि ये जो है न्यूट्रल होना चाहिए, और यहाँ पर प्लस और यहाँ पर माइनस, एक में प्लस और एक में माइनस देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, एक किलोवाट घंटा का मान होता है कितना? तो एक किलोवाट घंटा बराबर कितना होना चाहिए? Three point six into ten power six joule होना चाहिए, या three point six into ten power three joule होना चाहिए, या दस जूल होना चाहिए, या बीस जूल होना चाहिए। तो एक किलोवाट घंटा बराबर जो है मान होना चाहिए three point six into ten power six joule के बराबर होता है। कितना होता है? Three point six into ten power six joule होता है एक किलोवाट घंटा के बराबर। नेक्स्ट है देखिए, विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या है? तो इससे पहले भी मैंने बताया था आपको शुरुआत में ही कि विशिष्ट प्रतिरोध का जो एसआई मान है यानी कि मात्रक है वो क्या होता है, वो क्या होगा, ओम मीटर होता है, ना कि ओम पर मीटर। गलती से ये वाला मार्क मत आ जाइएगा, ओम मीटर होता है, ओम प्रति मीटर नहीं होता है, ओम मीटर होता है, यानी कि ओम और मीटर ऐसे लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो ओम मीटर जो है विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है।
नेक्स्ट है देखिए, बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन क्या है? तो बिजली के पंखे की गति को बदलने के लिए जो प्रयुक्त साधन है वो क्या है? रेगुलेटर है। रेगुलेटर के द्वारा जो है हम बिजली के पंखे का गति बदल सकते हैं। ये जो रेगुलेटर होता है इसको घुमाने से जो क्या होता है, यहाँ पर एक दो तीन चार लिखा रहता है और एक तरफ जो है ऑफ लिखा रहता है। तो इसके द्वारा जो है हम लोग गति को नियंत्रित कर सकते हैं, यानी कि कंट्रोल कर सकते हैं। यानी कि पंखा को एक पर चला सकते हैं, दो पर चला सकते हैं, तीन पर चला सकते हैं, या चार पर चला सकते हैं, या पाँच पर चला सकते हैं। ठीक है, तो रेगुलेटर के द्वारा जो है हम पंखे की गति को बदल सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, किरचॉफ का धारा नियम जो है आधारित है किस पर? ऊर्जा संरक्षण पर, या द्रव्यमान संरक्षण पर, या संवेग संरक्षण पर, या इनमें से कोई नहीं। तो किरचॉफ का जो धारा का नियम है या जो आधारित है नियम, या किस पर आधारित है? तो किरचॉफ का जो धारा का नियम है यह ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर होगा। ऊर्जा का संरक्षण करेंगे, यानी कि ऊर्जा का जो हम लोग संरक्षण करके बचाते हैं उसी को कहते हैं किरचॉफ का धारा का नियम, उसी पर आधारित है। नेक्स्ट देखिए, एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन जितनी ऊर्जा प्राप्त करता है उसे क्या कहते हैं? तो एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन जितनी ऊर्जा का प्राप्त कर सकता है उसे जो है हम लोग क्या कहेंगे? उसे हम लोग कहेंगे एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहेंगे। यानी कि एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन जितनी ऊर्जा प्राप्त करेगा उसे एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहेंगे। नेक्स्ट और आखिरी प्रश्न जो है देखिए, शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है वो कौन सी ऊर्जा होती है? यानी बैटरी में जो ऊर्जा रहती है, संग्रहित रहती है, वो कौन सी ऊर्जा होती है? तो वो क्या विद्युत ऊर्जा होती है, या रासायनिक ऊर्जा होती है, या उष्मीय ऊर्जा होती है, या इनमें से कोई नहीं। तो वो जो विद्युत ऊर्जा तो नहीं हो सकती है, ये ख़त्म। उष्मीय ऊर्जा नहीं हो सकती, ये भी ख़त्म। ये वाला तो होगा ही नहीं। तो कौन सा बचा? रासायनिक ऊर्जा। तो शुष्क सेल यानी कि बैटरी में जो है ऊर्जा कैसा संग्रहित रहता है? रासायनिक ऊर्जा होता है। बैटरी में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है वो कैसा होता है? रासायनिक ऊर्जा संग्रहित रहती है।